Guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको आगे का टॉपिक कराने जा रही हूँ chapter इनकम फ्रॉम सैलरीज का। तो हम लोग जो है पर्क्विसाइट का टॉपिक कर रहे थे, जिसमें हमने एक करा था कि कुछ स्पेसिफाइड एम्प्लॉयज़ के लिए होती हैं पर्क्विसाइट्स, टैक्सेबल जो होती हैं। दूसरा ये हमने करा था कि टैक्सेबल सारे के सारे एम्प्लॉयज़ के लिए होती हैं। दो केसेस हम कर चुके हैं। थर्ड वाला जो हमारा मेन केस है वो है टैक्स फ्री पर्क्विसाइट। कौन सी ऐसी पर्क्विसाइट्स हैं जो कि टैक्स फ्री हैं, जो टैक्सेबल ही नहीं है income tax के अंदर, ठीक है। जो वैल्यू है पर्क्विसाइट की वो सैलरी इनकम के अंदर, किसी भी एम्प्लॉय की सैलरी इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं की जाएगी, जो भी अभी ये जो हम पॉइंट्स पढ़ेंगे उन पॉइंट्स में, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट है मेडिकल बेनिफिट्स। अगर किसी भी तरह के मेडिकल बेनिफिट्स मिल रहे हैं किसी भी तरह के एम्प्लॉय को तो वो एग्जाम्प्ट होंगे। अब इसकी जो कंडीशंस हैं वो हम बाद में पढ़ेंगे। टी और स्नैक्स इन ऑफिस और फैक्ट्री, अगर किसी भी तरह का टी या स्नैक्स मिल रहा है ऑफिस के अंदर, फैक्ट्री के अंदर या वर्क जो भी वर्क प्लेस होगा, तो वहाँ पर इस तरह के अगर पर्क्विसाइट या इस तरह का बेनिफिट मिल रहा है तो वो भी एग्जाम्प्ट होगा, यानी कि टैक्स फ्री होगा, इसके ऊपर किसी भी तरह का टैक्स नहीं लगेगा। नेक्स्ट है residential accommodation provided at site. कोई ऐसी रेजिडेंशियल अकोमोडेशन है जो कि साइट पर प्रोवाइड करी जा रही है, साइट के आसपास, ठीक है, तो वो जो है वो भी आपके लिए एग्जाम्प्ट होंगी income tax डिपार्टमेंट के अंदर। नेक्स्ट है कोई ऐसे एक्सपेंसेस, टेलीफोन के एक्सपेंसेस हैं, ठीक है, वो आपके लिए एग्जाम्प्ट हैं। इसके अंदर टेलीफोन के एक्सपेंसेस के अंदर अगर आपके मोबाइल फ़ोन्स के भी जो एक्सपेंसेस होते हैं उसके ऊपर भी अगर आपको किसी भी तरह का बेनिफिट मिल रहा है, किसी भी एम्प्लॉय को मिल रहा है बेनिफिट बाय his employer, उसके एम्प्लॉयर के द्वारा, तो वो क्या होगा, एग्जाम्प्ट होगा, टैक्स फ्री है ये भी। नेक्स्ट है employers contribution to staff group insurance scheme. अगर एम्प्लॉयर का किसी भी तरह का कंट्रीब्यूशन है स्टाफ ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के अंदर तो वो भी क्या होगा, एग्जाम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सारे एग्जाम्प्ट वाले हैं, यानी कि टैक्स फ्री वाले हैं। नेक्स्ट है स्कॉलरशिप टू एम्प्लॉयज़। अगर एम्प्लॉयज़ को स्कॉलरशिप मिल रही है या फिर उसके चिल्ड्रन को मिल रही है और किसके द्वारा मिल रही है, एम्प्लॉयर के द्वारा, तो वो भी एग्जाम्प्ट होगी। नेक्स्ट अगर किसी भी तरह की फैसिलिटी जो है कन्वीनियंस की प्रोवाइड कर रहा है एम्प्लॉयर, रेजिडेंस से लेकर यानी उसके घर से लेकर जो एम्प्लॉयमेंट तक का जहाँ पर जो सफ़र है, जैसे कि एम्प्लॉय जहाँ पर रहता है वहाँ से पिकअप करने की फैसिलिटी और कहाँ तक पहुँचाने की, उसकी ऑफिस तक पहुँचाने की अगर किसी तरह की फैसिलिटी मिल रही है तो वो भी एग्जाम्प्ट होती है। एंड वाइजा वर्सा, यानी वाइजा वर्सा का मतलब क्या है कि अगर वहाँ ऑफिस से लेकर घर तक के लिए जो भी आपको फैसिलिटी मिलेगी कन्वीनियंस की, वो भी एग्जाम्प्ट होगी, ठीक है।
Next is refresher courses etcetera. इस तरह के अगर कोई कोर्सेज है, जैसे एम्प्लॉयर क्या है, कुछ भी एक फ़ी पे कर रहा है एम्प्लॉय की, जो कि एम्प्लॉय ने क्या करा किसी रिफ्रेशर कोर्सेज के अंदर या फिर मैनेजमेंट कोर्सेज के अंदर अपने आप को जो है इनरोल करा लिया और उसकी जो पेमेंट है, उनकी जो फीस की जो पेमेंट है, अगर वो एम्प्लॉयर करेगा, और ये कब कर रहा है एम्प्लॉय और क्यों कर रहा है कि वो अपनी जो जॉब उसको मिली हुई है, जो सर्विसेज हैं, उनको इम्प्रूव कर सके, उनमें और एफिशिएंट हो सके। तो इसलिए अगर वो कर रहा है, एक तरीके से कह सकते हो कि आप ट्रेनिंग के पार्ट पर कर रहा है, बट ये जो है एम्प्लॉयर नहीं करा रहा, अपने आप से एम्प्लॉय ने अपनी कैपेसिटी को, अपनी कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए की गई है। तो लेकिन उसका खर्चा अगर एम्प्लॉयर दे रहा है तो ये एक तरह से स्कॉलरशिप ही मानी जाएगी और वो एग्जाम्प्ट हो जाएगी, टैक्स फ्री होगी। ठीक है। नेक्स्ट है, अगर किसी भी तरह का टैक्स पे किया जा रहा है एम्प्लॉयर के द्वारा on the value of perquisite, perquisite की वैल्यू के ऊपर, तो भी वो एग्जाम्प्ट होगा। और फिर नेक्स्ट है हमारे पास परक्यूसाइट टू गवर्नमेंट एम्प्लॉयज। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उनको किसी तरह का परक्यूसाइट मिल रहा है पोस्टेड अब्रोड, कब बोला है कि वो जो है अब्रोड पोस्ट कर दिए गए, यानी बाहर फॉरेन कंट्री में उनको जो है पोस्ट कर दिया गया, तो उस केस में किसी भी तरह का जो है परक्यूसाइट रिसीव हो रहा है तो वो जो परक्यूसाइट है वो टैक्स फ्री होगा। अब देखो इन्होंने बोला कि अगर किसी भी तरह का परक्यूसाइट आउटसाइड इंडिया, इंडिया से बाहर, लेकिन हमारी गवर्नमेंट कर रही है, किसको दे रही है ये अलायंस या ये परक्यूसाइट, ये उनको दे रही है जो कि हमारी इंडिया में सर्विस कर रहे थे और वो अब इंडिया के बाहर जाकर किसी भी तरह की सर्विस परफॉर्म कर रहे हैं, तो उन सिटीजन्स को ये दिया जाता है परक्यूसाइट, तो वो एग्जाम्प्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर वो पर्सन्स इंक्लूड नहीं होंगे, ये जो एग्जम्पशन है उनको अवेलेबल नहीं होगी जो कि नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है, ठीक है, या फिर वो पर्सन्स हैं जो कि सिटीजन्स ही नहीं है इंडिया के। दो बातें हैं, एग्जम्पशन सिर्फ उनको अवेलेबल होगी जो कि सिटीजन है इंडिया का और बाहर किसी सर्विस करने के लिए गया हुआ है, यानी जो भी काम है वो करने गया हुआ है। और दूसरा एग्जम्पशन उनको नहीं मिलेगी जो कि नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं और जो कि सिटीजन ही नहीं है इंडिया के, ठीक है। नेक्स्ट देखो, rent free house and convenience facility provided to high court जजेस। अगर हाई कोर्ट के जजेस को किसी भी तरह की रेंट फ्री हाउस दिया जा रहा है या कोई कन्वीनियंस फैसिलिटी दी जा रही है तो वो एग्जाम्प्ट होगी। इसी तरह से अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनको भी ये दी जा रही है तो वो भी एग्जाम्प्ट ही होगी, ठीक है, उनके ऊपर भी टैक्स नहीं लगेगा। नेक्स्ट है the value of rent free furnished residence provided to a minister, specified officers of parliament और a leader of the opposition in parliament.
किसी भी तरह का रेंट फ्री फर्निश्ड रेजिडेंस है जो कि एक मिनिस्टर को या कोई भी पार्लियामेंट के ऑफिसर्स को, कुछ स्पेसिफाइड ऑफिसर्स को जो है प्रोवाइड किया गया है, या फिर जो पार्लियामेंट के अपोजिशन लीडर्स हैं उनको प्रोवाइड किया गया है, तो उनकी जो भी वैल्यू होगी रेंट फ्री फर्निश्ड रेजिडेंस की, वो सारी वैल्यू क्या होगी, एग्जाम्प्ट हो जाएगी, टैक्स फ्री हो जाएगी। ठीक है। फिर नेक्स्ट है जो लैपटॉप्स हैं या कंप्यूटर्स हैं जो प्रोवाइड किए जा रहे हैं किसी भी एम्प्लॉयर के द्वारा उसके पर्सनल यूज़ के लिए, एम्प्लॉय के पर्सनल यूज़ के लिए, या फिर उसके एम्प्लॉय यूज़ नहीं कर रहा, उसके मेंबर, कोई भी मेंबर है हाउस होल्ड का वो यूज़ कर रहा है, यानी अगर पर्सनल यूज़ के लिए कोई एक्सपेंसेस, कोई भी खर्चा एम्प्लॉयर दे रहा है, ठीक है, किस तरह का खर्चा, लैपटॉप या कंप्यूटर वगैरह प्रोवाइड करा रहा है, तो तो उस केस में जो भी वैल्यू होगी उस परक्विसाइट की या उस बेनिफिट की वो एग्जाम्प्ट होगी, वो टैक्स फ्री होगी। ठीक है। नेक्स्ट है इंटरेस्ट फ्री या कंसेशनल लोन दिया जा रहा है, लेकिन अगर वो उसका जो अमाउंट है, टोटल जो अमाउंट होगा वो अगर बीस हज़ार से ज़्यादा है तो वो टैक्सेबल होगा, अगर बीस हज़ार से कम है, बीस हज़ार से ज़्यादा नहीं होता तो वो एग्जाम्प्ट होगा। ठीक है। नेक्स्ट है transfer without consideration to an employee of a movable assets other than computers, electronic items and car by the employer after using it for a period of ten years और मोर। नॉर्मल सी बात है कि अगर जो भी एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कोई भी एक मूवेबल असेट दी है जिसके बदले में उसके ने कुछ भी नहीं लिया, कोई भी कंसीडरेशन रिसीव नहीं करी है, और वो जो उसने मूवेबल एसेट जो है वो जो दी है वो कंप्यूटर नहीं होना चाहिए, उसके अलावा कोई एसेट होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक आइटम नहीं होना चाहिए, कोई कार नहीं होनी चाहिए, इनको छोड़कर जो भी मूवेबल एसेट किसी भी एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को ट्रांसफ़र करी है विदाउट एनी कंसिडरेशन, तो उस केस में ये एग्जाम्प्ट होगी। लेकिन एक कंडीशन है, क्या कंडीशन है कि वो जो एसेट उन्होंने दी है एटलीस्ट वो एम्प्लॉयर ने दस साल उसे यूज़ किया हो या उससे ज़्यादा अगर यूज़ किया हुआ है तो जाके उन्होंने उसको ट्रांसफ़र किया है, तो ही वो एग्जाम्प्ट होगी, टैक्स फ्री होगी। ठीक है। नेक्स्ट है किसी भी तरह के पीरियोडिकल्स या जर्नल्स हैं जो कि रिक्वायर्ड होते हैं for the discharge of work, तो वो उसके लिए भी जो खर्चा वगैरह होता है वो सारा का सारा क्या होगा, एग्जाम्प्ट होगा। किसी भी तरह की एलटीसी प्रोवाइड हो रही है under the section ten sub section five के अंदर, तो वो जो है आपके लिए एग्जाम्प्ट होगी। LTC means leave travel concession. Leave travel concession क्या होता है कि बाहर भेज देते हैं एम्प्लॉय को, ठीक है।
अब मैंने जो आपको सबसे पहला पॉइंट बताया था मेडिकल बेनिफिट्स का, अब उसका कैलकुलेशन कैसे होगा, किस तरह से कितना वैल्यू एग्जाम्प्ट होगा, कौन कौन सी वैल्यू वहाँ पर एग्जाम्प्ट होंगी, ये देखते हैं। मेडिकल बेनिफिट्स कौन से बेनिफिट्स होते हैं जो कि एम्प्लॉयर ने क्या करा, उसके एम्प्लॉय का या उसके मेंबर जो फैमिली के मेंबर हैं एम्प्लॉय के, उसका खर्चा अगर कोई एम्प्लॉयर दे रहा है तो ये मेडिकल बेनिफिट ही हुआ कि उनको कुछ एक्स्ट्रा मेडिकल जो फैसिलिटी है वो एम्प्लॉयर प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि सारा का सारा खर्चा कौन उठा रहा है, एम्प्लॉयर उठा रहा है। ठीक है, तो ये मेडिकल बेनिफिट्स हो गए। अब मेडिकल बेनिफिट्स में क्या क्या है कि अगर ट्रीटमेंट जो है वो अगर इंडिया के अंदर हो रहा है, पहला पॉइंट है कि ट्रीटमेंट इंडिया के अंदर हो रहा है तो क्या होगा, और ट्रीटमेंट अगर आउटसाइड इंडिया हो रहा है तो क्या होगा। ठीक है, सो फर्स्ट हम करेंगे केस कि ट्रीटमेंट अगर इंडिया के अंदर है तो, तो जो वैल्यू है अगर ट्रीटमेंट की एम्प्लॉय की या उसके जो मेंबर्स हैं फैमिली के, तो उनकी अगर ट्रीटमेंट एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में हो रही है, क्या बोला मैंने कि एम्प्लॉय की ट्रीटमेंट, मैंने क्या बोला कि कोई एम्प्लॉय है, ठीक है, उसकी जो ट्रीटमेंट है वो कहाँ हो रही है, एम्प्लॉयर के, एम्प्लॉयर्स के हॉस्पिटल में। ठीक है, एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में। अब एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल ज़रूरी तो नहीं है कि हर एक एम्प्लॉयर हॉस्पिटल बना के बैठ जाएगा। ठीक है, अब एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल के अंदर क्या-क्या केस हो सकता है कि कुछ डोनेट किया हो उस हॉस्पिटल ने एम्प्लॉयर में, उसका, उस हॉस्पिटल का किसी तरह से मेंबर हो वो, ठीक है, मेंबरशिप ले रखी हो, तो वो एम्प्लॉयर का जो हॉस्पिटल है अगर उसमें एम्प्लॉय का खर्चा हो रहा है, एम्प्लॉय का जो भी इलाज है, ट्रीटमेंट है वो हो रहा है, तो उस केस में जो भी वैल्यू निकल कर आएगी वो वैल्यू क्या होगी, पूरी की पूरी फुली एग्जम्प्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगी, फुली एग्जम्प्ट। दूसरा केस देखो, दूसरा केस ये है कि किसी भी तरह का अगर सम जो है पे किया जा रहा है किसी भी तरह के एम्प्लॉयर के द्वारा in respect of expenditure incurred by the employee on medical treatment of his, uh, of himself और मेंबर्स ऑफ his family. अब क्या करा, खर्चा तो सारा इनकर्ड करा एम्प्लॉय ने, ठीक है, और थोड़ा बहुत जो अमाउंट है या कुछ भी सम पूरा का पूरा अमाउंट ही हो गया तो वो पे कर दिया एम्प्लॉयर ने। एम्प्लॉय ने बाहर किसी एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल नहीं गया वो, वो कहीं बाहर उसने कोई खर्च, खर्चा कर दिया ट्रीटमेंट के ऊपर, अपने ट्रीटमेंट के ऊपर या अपने मेंबर जो है फैमिली के मेंबर के ट्रीटमेंट के ऊपर, तो उस केस में खर्चा पे किसने किया, लेकिन एम्प्लॉयर ने, वापस उसको रीइम्बर्स हो गया। तो उस केस में दो बातें हैं, जो हॉस्पिटल है वो गवर्नमेंट का हॉस्पिटल होना चाहिए या फिर लोकल अथॉरिटी का हॉस्पिटल होना चाहिए या फिर ऐसा हॉस्पिटल होना चाहिए जो कि गवर्नमेंट ने अप्रूव्ड कर रखा हो। पहला केस। दूसरा, in respect of the prescribed disease और ailments in a hospital approved by the chief commissioner of income tax. अब यहाँ पर देखो, इन्होंने ये बोला है कि अगर जो भी हॉस्पिटल का जो खर्चा है, अब कौन सा हॉस्पिटल, सबसे पहले तो हमने बात करी कि हॉस्पिटल या तो अप्रूव्ड होना चाहिए, ठीक है, किसी भी गवर्नमेंट के द्वारा, या गवर्नमेंट हॉस्पिटल होना चाहिए या फिर किसी लोकल अथॉरिटी का होना चाहिए। दूसरा इन्होंने बोला कि जो हॉस्पिटल है ना वो चीफ कमिश्नर के द्वारा अप्रूव्ड हो, ठीक है, और जो वैल्यू होगी ना वो भी चीफ कमिश्नर के द्वारा बताई जाएगी। कैसे? अब देखो जो चीफ कमिश्नर है या जो भी स्पेसिफाइड डिजीज हैं, स्पेसिफाइड डिजीजेस हैं, वो एक तरीके से लिखे हुए हैं, बताए हुए हैं कि किस तरह के स्पेसिफाइड डिजीज हैं जिसके ऊपर पूरी की पूरी एग्जम्पशन मिल जाती है। उसके ऊपर अगर कोई भी बेनिफिट मिलेगा तो वो पूरा टैक्स फ्री होगा वो बेनिफिट, ठीक है। तो अगर कोई भी स्पेसिफाइड डिजीज हो रखा है किसी भी एम्प्लॉय को या उसके मेंबर ऑफ फैमिली को, ठीक है, फैमिली के मेंबर को, तो उस केस में जितना भी अमाउंट होगा वो पूरा एग्जाम्प्ट होगा, ये भी फुली एग्जाम्प्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, पेमेंट और reimbursement of premium in respect of health insurance of the employee और any member of his family. अगर कोई एम्प्लॉयर किसी भी तरह की पेमेंट कर रहा है या रीइंबर्समेंट कर रहा है, रीइंबर्समेंट का मतलब क्या होता है एक बार सुनो ध्यान से। कोई ए पर्सन है, मिस्टर ए जो है वो मिस्टर राज के यहाँ पर कोई काम करता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, राज जो है वो क्या है, एम्प्लॉयर है, और मिस्टर ए क्या है, उसका एम्प्लॉय है, ठीक है, वो अपनी सर्विसेज दे रहा है। अब, अब जो खर्चा था, इसने कुछ हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है, हेल्थ इंश्योरेंस, उसका प्रीमियम जो है वो ये पे कर रहा है कौन, मिस्टर ए। मिस्टर ए ने प्रीमियम को पे कर दिया। अब जो मिस्टर राज है उनकी पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम है वो एम्प्लॉयर ने, मीन्स मिस्टर राज ने मिस्टर एक्स की हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर दी। पहले इसने करी, हजार रुपये इसने लगा दिए, मान लो मिस्टर ए ने हजार रुपये दिए, अब वो हजार रुपये उसको वापस किससे मिल गए, मिस्टर राज से मिल गए। क्यों? क्योंकि एम्प्लॉयर ने बोला कि हमारे यहाँ की पॉलिसी है तो जो भी हेल्थ इंश्योरेंस का जो भी प्रीमियम का खर्चा होगा वो मैं उठाऊँगा।
ठीक है? पहले तो उसने पे कर दिया ना एम्प्लॉय ने, बाद में कहाँ से मिल गई उसको? मिस्टर राज से। तो जो वापस उसको मिले हैं, यानी कहीं ना कहीं से उसको जो मिल गया, जो खर्चा वो पहले कर चुका है, उसका अमाउंट उसको मिल गया, तो उसको हम बोलते हैं रीइंबर्समेंट। ठीक है, अब देखो इस लाइन को, पेमेंट और reimbursement of premium in respect of health insurance of the employee और any member of his family. तो अगर कोई भी पेमेंट करता है या रीइंबर्स हो जा रही है एम्प्लॉय को पेमेंट, तो वो सारी की सारी क्या होगी, एग्जाम्प्ट होगी, फुली एग्जाम्प्ट होगी। ठीक है, तीन केसेस पढ़े। पहला केस ये था कि अगर एम्प्लॉय ने अपना ट्रीटमेंट, एम्प्लॉय का ट्रीटमेंट मान के चलते हैं, ठीक है, बाद में आप लगाते रहना कि मेंबर्स ऑफ फैमिली भी हैं साथ में। अगर एम्प्लॉय ने अपना ट्रीटमेंट एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में करा लिया तो वो भी फुली एग्जाम्प्ट हो जाएगा। दूसरा केस ये कि उसने जो है एम्प्लॉय ने बाहर किसी जगह पर अपना जो है खर्चा करा लिया, ट्रीटमेंट करा लिया, उसका जो भी खर्चा था वो उसने पे कर दिया, बाद में वो पैसा उसको कहाँ से मिल गया, एम्प्लॉयर से मिल गया, लेकिन वो जो खर्चा है, वो जो ट्रीटमेंट है मेनली, वो कहाँ कहाँ से होना चाहिए, या तो गवर्नमेंट का कोई हॉस्पिटल है वहाँ से अगर हो रहा है ट्रीटमेंट तो मिलेगा, एग्जाम्प्ट हो जाएगा मेनली। दूसरा, किसी लोकल अथॉरिटी में कराया गया है या कोई ऐसी अथॉरिटीज़ हैं या कोई ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जो कि गवर्नमेंट ने अप्रूव्ड कर रखे हैं। उसी के अंदर एक और केस था कि अगर जो चीफ कमिश्नर हैं उन्होंने जो है स्पेसिफाइड डिजीज़ बता रखे हैं, अगर उसका कहीं भी ट्रीटमेंट हुआ है और अप्रूव्ड एसोसिएशंस में ही हुआ है या अप्रूव्ड जो है हॉस्पिटल में ही हुआ है तो वो भी फुली एग्जाम्प्ट होगा। तीसरा, पेमेंट या रीइंबर्समेंट हो रहा है किसी भी हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम का एम्प्लॉय की या उसके मेंबर ऑफ फैमिली की। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो केस है वो है ट्रीटमेंट आउटसाइड इंडिया। अगर ट्रीटमेंट जो है वो इंडिया में नहीं हो पा रहा, आउटसाइड इंडिया जाना पड़ेगा उस ट्रीटमेंट के लिए, तो अगर बाहर इंडिया के बाहर ट्रीटमेंट हो रहा है तो उस केस में क्या होगा? सबसे पहला, expenses incurred by the employer on the medical treatment of an employee or his family members is fully exempt to the extent approved by the RBI. यानी कि अगर किसी भी तरह का ट्रीटमेंट एम्प्लॉय का या उसके किसी भी फैमिली मेम्बर का जो है वो हो रहा है आउटसाइड इंडिया और उसके जितना भी खर्चा है वो एम्प्लॉयर बियर कर रहा है, एम्प्लॉयर ही सारा का सारा खर्चा पे कर रहा है, तो उस केस में जितना खर्चा होगा वो पूरा एग्जाम्प्ट हो जाएगा, लेकिन कितने एक्सटेंट तक, कितनी मात्रा तक, जितना कि आरबीआई ने अप्रूव किया होगा। ठीक है, सेकंड देखो, किसी भी तरह का एक्सपेंस इनकर्ड किया गया है एम्प्लॉयर के द्वारा ट्रैवल पर या बाहर रहने पर, ठीक है, और जो भी पेशेंट है यानी उसका जो एम्प्लॉय है उसके जो भी खर्चा है, ट्रैवलिंग का खर्चा, बाहर रहने के लिए भी जो होटल वगैरह बुक किए जाते हैं उसका खर्चा, ठीक है, बाहर के हॉस्पिटल में जो भी खर्चा हो रहा है वो सारा का सारा खर्चा अगर एम्प्लॉयर ने दिया है और साथ ही साथ पेशेंट का तो दिया ही दिया है, साथ ही साथ किसका भी दिया है, वन अटेंडेंट का। ये अब अटेंडेंट कौन हो गया? वो पर्सन जो कि पेशेंट के साथ गया है, उसका कोई भी फैमिली मेंबर हो सकता है, उसका कोई फ्रेंड हो सकता है। तो जो उसका देखभाल करने के लिए गया हुआ है कोई एक पर्सन, तो उस पर्सन का भी खर्चा अगर एम्प्लॉयर बियर कर रहा है तो वो एग्जाम्प्ट होगा। लेकिन कंडीशंस होंगी, दो कंडीशंस हैं। सबसे पहली कंडीशन है the expenditure on medical treatment and stay abroad is exempt. वो एग्जाम्प्ट होगा। कितना एग्जाम्प्ट होगा? जितना कि आरबीआई ने अप्रूव किया होगा। ठीक है। दूसरा, expenses incurred on the travel, travel पर एक्सपेंसेस इनकर्ड किए हैं पेशेंट और वन अटेंडेंट के, वो भी फुली एग्जाम्प्ट होंगे। तब होंगे जब जीटीआई ग्रॉस टोटल इनकम जो है एम्प्लॉय की वो दो लाख से ज़्यादा की नहीं होगी। ठीक है। नेक्स्ट है reimbursement of expenses actually incurred by the employee for the purpose specified in first and second above is exempt subject to the same conditions as stated above. Normal है, ठीक है। जैसे हमने थर्ड पॉइंट उसका किया था ना ट्रीटमेंट इन इंडिया वाला, तो उस पैसे ही है। इसमें ये बोला है कि एक्सपेंसेस जो भी हैं एक्चुअली में इनकर्ड कर दिए गए एम्प्लॉय के द्वारा और उसकी वापसी यानी रीइंबर्समेंट किसने कर दी, एम्प्लॉयर ने कर दी, तो उस केस में जो भी अबव टू कंडीशंस हैं, जैसे उनमें एग्जाम था ये भी एग्जाम्प्ट हो जाएगा, बस उतना ही होगा जितना आरबीआई बताएगा। ठीक है। एक इंपॉर्टेंट नोट, यहाँ पे बार बार आपको एक वर्ड बोला जा रहा है कि employee and his member of his family, यही बोला जा रहा है। अब मेंबर ऑफ फैमिली में कौन कौन इंक्लूड होता है? स्पाउस, स्पाउस का मतलब है अगर जो मैन है तो तो उसका वाइफ, ठीक है, उसकी वाइफ जो है वो उसकी स्पाउस हो गई, यानी जो भी लाइफ पार्टनर होता है वो स्पाउस कहलाएगा। अगर वुमेन है तो जो भी उसका पार्टनर होगा तो वो हस्बैंड, वो स्पाउस कहलाएगा उसके लिए। ठीक है। उसका स्पाउस, उसके चिल्ड्रन किसी भी इंडिविजुअल एम्प्लॉय के, वो मेंबर ऑफ फैमिली के अंदर इंक्लूड होंगे। उनके parents, brothers and sisters of the individual, जो कि ये जो पेरेंट्स हैं, ब्रदर हैं, सिस्टर हैं, ये जो सिस्टर ब्रदर वगैरह जो भी हैं, ये अगर उस इंडिविजुअल के ऊपर ही पूरे तरीके से डिपेंड है या थोड़ा बहुत भी डिपेंड है तो वो उसके मेंबर ऑफ फैमिली के अंदर इंक्लूड होंगे। अगर जैसे मान लो उसकी सिस्टर की शादी हो गई तो उस केस में अब सिस्टर तो उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, तो उस केस में क्या होगा, सिर्फ पेरेंट और ब्रदर का ही नाम आएगा। ठीक है। तो जो डिपेंडेंट है उस इंडिविजुअल के ऊपर ही, चाहे पूरे हों चाहे थोड़े बहुत भी हों, तो वो उनकी मेंबर्स ऑफ फैमिली के अंदर इंक्लूड होंगे। अब ये जो मेडिकल बेनिफिट्स वाला है इसका हम एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन देख लेते हैं।
फिर ये जो टॉपिक है ना आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा और इसका जो प्रैक्टिकल आता है पार्ट वो भी क्लियर हो जाएगा। मैं आपको इलस्ट्रेशन करा रही हूँ। Illustration number six medical benefit से रिलेटेड है, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने बोला gross annual salary, gross annual salary कितने की है? One lakh ninety five thousand rupees की। हम इसको नॉर्मली लिख लेते हैं, ठीक है। हम लोगों की सैलरी कितने की है? One lakh ninety five thousand की, ठीक है। दूसरा इन्होंने बोला कि मेडिकल एक्सपेंडिचर जो हैं वो डायरेक्टली पे किए गए हैं, किसके द्वारा पे किए गए हैं? एम्प्लॉयर के द्वारा किसी प्राइवेट पार्टिशनर में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बात थी, अगर ट्रीटमेंट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं बोला कि ट्रीटमेंट कहाँ हो रहा है, इंडिया के अंदर हो रहा है या फिर इंडिया से बाहर हो रहा है, कुछ नहीं बोला। इसका मतलब ट्रीटमेंट कहाँ हो रहा होगा, इंडिया में ही हो रहा होगा। अब यहाँ पर क्या बोला गया था कि अगर एम्प्लॉय बाहर कहीं ट्रीटमेंट कराता है तो जब वो ट्रीटमेंट कराएगा तो जहाँ पर भी ट्रीटमेंट कराएगा वो हॉस्पिटल या तो गवर्नमेंट का हॉस्पिटल होना चाहिए या फिर कोई लोकल अथॉरिटी होनी चाहिए या गवर्नमेंट अप्रूव्ड हॉस्पिटल होना चाहिए, गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड। अब यहाँ पे कोई नाम भी नहीं दे रखा कि ऐसा भाई कौन सा हॉस्पिटल में कराया गया है। तो ये जो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है ना, ये क्या हो जाएंगे, टैक्सेबल हो जाएंगे। ये वाले थर्टी थाउजेंड रुपीज़ एग्जाम्प्ट नहीं होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लिख लेती हूँ medical expenditure paid by the employer, employer, employer ने पे करे हैं। कब पे करे हैं? जब प्राइवेट पार्टिशनर था। तो पूरा नहीं लिख रही मैं, नॉर्मल लिख देती हूँ थर्टी थाउजेंड। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट इन्होंने बोला है कि मेडिकल एक्सपेंडिचर जो है वो डायरेक्टली पे किए गए हैं एम्प्लॉयर के द्वारा, एम्प्लॉयर ने पे किए हैं to the hospital approved by the chief commissioner of income tax. Chief commissioner of income tax ने वो हॉस्पिटल अप्रूव कर रखा था। क्लियर है इतनी बात? इसका मतलब अप्रूव कर रखा है तो ये तो नॉर्मली एग्जाम्प्ट हो जाएंगे पूरे के पूरे। नेक्स्ट देखो, reimbursement of medical expenses incurred by the employee in a hospital approved by the chief commissioner. वापस से यही बात है कि चीफ कमिश्नर के द्वारा अप्रूव्ड थे और उसका खर्चा जो है पहले तो एम्प्लॉयर ने उठा लिया, बाद में उसको रीइम्बर्स हो गया। किससे रीइम्बर्स हो गया? एम्प्लॉयर से रीइम्बर्स हो गया। रीइम्बर्स होने के बाद क्या है, मेन तो बात यह है कि अप्रूव्ड है चीफ कमिश्नर के द्वारा, तो ये जो टेन थाउजेंड रुपीज़ होंगे ये भी फुली एग्जाम्प्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट देखो, एक्सपेंडिचर ऑन ट्रेवलिंग अब्रॉड, अब अब्रॉड चले गए, ठीक है, उसका यहाँ पर इलाज नहीं हो पा रहा था, अब्रॉड चले गए, including data of attendant, attendant भी गया साथ में, बॉर्न बाय द एम्प्लॉयर, और इसका सारा एक्सपेंडिचर किसने बॉर्न किया है, एम्प्लॉयर ने बॉर्न किया है। लेकिन यहाँ पर एक बात देखो, एम्प्लॉयर ने जो बॉर्न किया वो वन लाख रुपीज़ बॉर्न किया। अब हम इसमें क्या देखते हैं, अगर अटेंडेंट का खर्चा भी जो है वो एम्प्लॉयर उठाता है तो उस केस में जीटीआई देखते हो, ग्रॉस टोटल इनकम देखते हो एम्प्लॉय की कितनी बनती है, और अगर वो दो लाख से ज़्यादा बनेगी, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये एग्जाम्प्ट नहीं होगा। लेकिन अगर दो लाख के नीचे बनी तो एग्जाम्प्ट होगा। तो अभी हम, हमने जीटीआई तो अभी टोटल कैलकुलेट ही नहीं किया, तो अभी हम फिलहाल इसको छोड़ देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, um, कितना हो गया, expenditure incurred on stay and treatment abroad borne by the employer. वहाँ पर रुकने का और ट्रीटमेंट जो है उसका सारा खर्चा एम्प्लॉयर ने दिया, कितना दिया, one lakh fifty thousand rupees का। ये भी एग्जाम्प्ट होता है, तब तक एग्जाम्प्ट होता है उतनी लिमिट तक। मेनली लिमिट कहाँ तक होती है, जितना कि आरबीआई ने अप्रूव्ड कर दिया हो। अब ऐसी देखो सेवन पॉइंट में बोला हुआ है कि सिक्स वाले का जो है, जो सिक्स पॉइंट है, उसकी जो अमाउंट की जो परमिशन थी वो कितनी आरबीआई ने दी है, वन लाख रुपीस। इसका मतलब क्या है, फिफ्टी थाउजेंड टैक्सेबल हो जाएगा। Expenditure incurred by in abroad, abroad में सारा खर्चा किया, कितने का खर्चा किया था, one lakh fifty thousand rupees का, लेकिन आरबीआई की तरफ से कितने तक की लिमिट मिली है, वन लाख रुपीस तक की आरबीआई की permission, permission by RBI one lakh की। इसका मतलब क्या हो गया, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पूरा का पूरा क्या हो गया, टैक्सेबल हो गया। नेक्स्ट देखो हमारे पास नेक्स्ट है कि जो एम्प्लॉयर है उसने रीइम्बर्स कर दिया सारा का सारा मेडिकल एक्सपेंसेस जो कि एम्प्लॉय ने इनकर्ड किए थे on the treatment of his grandfather, जो कि डिपेंडेंट है उसके ऊपर है। अब ग्रैंड फादर तो डिपेंडेंट है, लेकिन जब हमने मेंबर्स ऑफ फैमिली की डेफिनेशन पढ़ी थी तो उसमें क्या बोला था, उनके सिर्फ पेरेंट्स होने चाहिए। तो ग्रैंड फादर तो क्या हो गए, दादा हो गए, पेरेंट्स के भी पेरेंट्स, बेशक उसके ऊपर डिपेंडेंट है, लेकिन इनका जो खर्चा होगा वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, वो एग्जाम्प्ट नहीं होगा। मेंबर्स ऑफ फैमिली की डेफिनेशन में सिर्फ पेरेंट्स, ब्रदर्स, सिस्टर्स और उसके स्पाउस एंड चिल्ड्रन थे। तो टू थाउजेंड रुपीज़ क्या हो जाएंगे, ट्रीटमेंट ऑफ ग्रैंडफादर। मैं नॉर्मली छोटा छोटा लिख रही हूँ कि आप लोगों को बस समझ में आ जाए कि किस तरह से इसको सॉल्व करना है। तो टू थाउजेंड रुपीज़ का खर्चा था वो टैक्सेबल हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, एक्सपेंसेस ऑन कैंसर, कैंसर के ऊपर कोई एक्सपेंसेस हैं और प्रिस्क्राइब ट्रीटमेंट है of his daughter at Tata Memorial Hospital Mumbai में है, और ये भी अप्रूव किया हुआ है इन, अ, चीफ कमिश्नर ने। और इसके ऊपर कितना खर्चा लगा, एक लाख रुपए का खर्चा लगा, अप्रूव्ड भी है हॉस्पिटल। और ये जो एक्सपे-, जो खर्चा हुआ है ये कौन सा डिजीज़ है, स्पेसिफाइड डिजीज़ है, ठीक है। तो इस केस में पूरा का पूरा जो अमाउंट होगा वो क्या हो जाएगा, एग्जाम्प्ट हो जाएगा।
अब हमारे पास यही है सारा टोटल, ठीक है। लेकिन एक चीज़ देखो, हमने एक जो एंट्री है वो छोड़ी थी, एक ट्रांसैक्शन, वो कौन सी थी कि ट्रैवलिंग अब्रोड वाली थी, बॉन्ड बाय द एम्प्लॉयर। इसमें एक लाख रुपए। अब हमें सबसे पहले ये देखना है कि हमारी जीटीआई दो लाख तक बनती है या उससे कम बनती है, उससे ज़्यादा बनती है, ठीक है। अब देखो इन सब का टोटल कर लेंगे, one lakh ninety five thousand plus thirty thousand plus में फिफ्टी थाउजेंड प्लस में टू थाउजेंड, कितना हो गया two lakh seventy seven thousand, यानी टू लाख से ज़्यादा बनती है तो इसकी कोई भी एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, ठीक है। अगर टू लाख से कम होती तो, तो फुल एग्जाम्प्ट हो जाता, लेकिन टू लाख से ज़्यादा है तो इसकी एग्जम्पशन नहीं मिलेगी। तो आप नॉर्मली यहाँ पे लिख देना वन लाख रुपीज़ का जो भी खर्चा हुआ है, किस चीज़ का खर्चा था, एक्सपेंडिचर ऑन ट्रैवलिंग अब्रॉड, और जिसके साथ कौन गया था, अटेंडेंट भी गया था, और सारा का सारा खर्चा लॉयर ने, एम्प्लॉयर ने बॉन्ड किया है, ठीक है। Expenditure borne by employer on travelling abroad, ठीक है। अब इसका टोटल कर लो, टोटल कर लोगे तो आपके पास क्या आ जाएगी, ग्रॉस इनकम फ्रॉम सैलरी। अब जब ग्रॉस इनकम फ्रॉम सैलरी आ गई तो नेट इनकम फ्रॉम सैलरी कैसे निकालोगे, जो डिडक्शंस हैं वो दोगे, ठीक है। अभी हमें सिर्फ normal gross income from salary निकालनी है तो हम वो निकाल लेते हैं। देखो क्वेश्चन में लिखा हुआ है gross income from salary calculate करनी है आपको, कितनी आ जाएगी, three lakh seventy seven thousand rupees की, ठीक है। अब यहाँ पर ही मैं आज इतना ही टॉपिक कराऊंगी, नेक्स्ट वीडियो में मैं नेक्स्ट टॉपिक कराऊंगी। आई होप कि आपको ये जो मेडिकल बेनिफिट्स वाला जो परक्विसाइट था वो क्लियर हो गया होगा, इसका प्रैक्टिकल भी क्लियर हो गया होगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, क्योंकि आपकी ये लाइक्स जो हैं ये मुझे मोटिवेट करती कि मैं और अच्छा कंटेंट आपके लिए ला सकूं। सो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.